अब स्टार्ट करते हैं हम लोग Quartile Deviation. अच्छा, Range का हम एक छोटा सा आप लोग को एग्जांपल देना चाहेंगे। सर क्यों पढ़ा दिया आप Range? अगर आप लोग को एक्यूरेट वेदर फोरकास्ट नहीं दे पाता है आपका फोन, तो क्या लिखा रहता है, इतना से लेकर इतना डिग्री का बीच में गिरना चाहिए। तो range will provide you with the lowest values and the highest possible values if you don't have an accurate close value. समझ में आ रहा है? यहीं कहीं होना चाहिए। तो आपको बोल दिया 10 डिग्री से लेकर 14 डिग्री का बीच में आज टेम्परेचर रहेगा, ठीक है। तो आप पकड़ के चलोगे 12-13 डिग्री ऐसा कुछ रहना चाहिए। 10 डिग्री भी हो गया तो आप गलत नहीं बोल सकते आपको, और 14 डिग्री भी हो गया तो भी गलत नहीं बोल सकते, बिकॉज वो आपको बोल दिया था इससे इससे तक वेरी करेगा, इसके बाहर नहीं जाना चाहिए। Get the idea? तो range sometimes is used in weather forecasting, लिखा हुआ यूजेस ऑफ Range, ठीक है। बट बाकी सारा जो यूजेस है दे, देख लेंगे हम लोग बाद में। अभी सर हेडिंग लिखिए Quartile Deviation. यहां से हम लोग का आज का मामला इंटरेस्टिंग होगा। हेडिंग लिखिए Quartile Deviation. क्वार्टाइल का सिस्टम एक बार बताए थे आप लोग को। Look at the diagram which is given in this particular screen. आप लोग को लिखा हुआ है Q1, Q2, Q3, Q4। याद है आप लोग को बोले थे अगर आप एक स्ट्रिंग लगा देते हो, अगर आप लोग बोलोगे एकदम मिडल मोस्ट वैल्यू बताइए, ये पेन है, ये पेन है सर, इसका एकदम मिडल मोस्ट वैल्यू इसका एकदम बीच में पड़ेगा, ये होता है मीडियन। मीडियन का मतलब मिडल मोस्ट वैल्यू। अब आप अगर यहां से स्टार्ट कर रहे हो और यहां पे एंड कर रहे हो, तो बीच में अगर आपको और एक ऑब्जर्वेशन निकालना है तो 50% का बीच में पड़ेगा 25% और 50 और 100 का बीच में पड़ेगा 75%। तो you have the first quarter, second quarter, third quarter, fourth quarter. समझ में आ गया? क्वार्टर वन ये नहीं है सर, क्वार्टर वन 25 है, क्वार्टर टू 50 है, क्वार्टर थ्री 75 है और क्वार्टर फोर 100 है। समझ में आ गया? क्वार्टर वन 25 निकालने का कोई मतलब बनता है, क्वार्टर टू निकालने का कोई मतलब ही नहीं बनता क्योंकि वो तो मीडियन है। क्वार्टर थ्री निकालने का मतलब बनता है और क्वार्टर फोर निकालने का कोई मतलब नहीं कि बाय हंड्रेड बाय हंड्रेड सब कैंसिल आउट हो जाएगा, वैल्यू वही मिल जाएगा, ठीक है। तो सर हम लोग किससे डील करेंगे क्वार्टाइल में? सिर्फ फर्स्ट क्वार्टाइल और थर्ड क्वार्टाइल के साथ, क्यू वन और क्यू थ्री। अब उसमें देख लेते हैं क्या क्या पॉसिबल है। सबसे पहला चीज Quartile Deviation के अंडर पढ़ेंगे इंटर Quartile Range. देखो भाई आज का हम बता दिया था, हेडिंग लिखिए, हेडिंग लिखिए Quartile Deviation. और Quartile Deviation का अंडर में क्या क्या आज हम लोग डिस्कस करेंगे। फर्स्ट लिखिए inter quartile range, inter quartile range, short में इसको हम लोग आईक्यूआर भी बोलते हैं। सेकंड चीज जो डिस्कस करेंगे वो होगा Quartile Deviation, Quartile Deviation QD। और थर्ड चीज जो हम लोग पढ़ेंगे that will be Coefficient of quartile deviation, C O Q D. These are the three things that we'll be discussing. Interquartile range, quartile deviation, coefficient of quartile deviation. Sorted है इतना तक? सर इंटरक्वार्टाइल Range क्या होता है? मैंने क्या बोला था, अगर हम लोग ये स्ट्रिंग लेते हैं, इधर में कहीं 25% आएगा, इधर में कहीं 50% आएगा, इधर में कहीं 75% आएगा और इधर में कहीं पर 100% आएगा। सही है? 100% को एक्सक्लूड करिए, 50 को एक्सक्लूड करिए क्योंकि वो मीडियन है। तो मेनली क्वार्टाइल्स का पढ़ाई हम लोग कब करते हैं? 25% पे एंड 75 पे। क्वार्टाइल को नाम देते हैं Q1, Q2, Q3, Q4। मैंने क्या बोला, Q4 नहीं पढ़ना है, Q3 नहीं पढ़ना है, तो पढ़ेंगे क्या, Q1 and Q3। ये दोनों के बीच में Range कितना है? अगर this is the higher value, correct, 75% will have the higher value, 25% will have the lower value. तो अगर आपसे कोई पूछेगा ये दो क्वार्टाइल के बीच में Range कितना है, कितना टोटल Range है, तो आप क्या करोगे, Q3 minus, formula मिल गया इंटरक्वार्टाइल Range का। इंटरक्वार्टाइल Range का फॉर्मूला लिख लीजिए, Q3 minus Q1, IQR is equal to, IQR is equal to Q3 minus Q1। Q3 का जो भी वैल्यू होगा Q1 से आप डिडक्ट कर देना, मतलब उसको Q1 को Q3 से डिडक्ट कर देना, you will get your interquartile range. कोई प्रॉब्लम? सब ठीक? चलिए सर, उसके बाद आता है Quartile Deviation. Quartile Deviation interesting concept. अब Quartile Deviation का मतलब क्या होता है, फॉर्मूला लिख लीजिए, QD is equal to Q3 minus Q1 divided by 2। Basically average of interquartile range. Interquartile range का हम लोग एवरेज निकाल रहे हैं। क्या मजा आया सर आपको ये करके? ये दोनों मैंने क्या बोला था, हम लोग क्या चैप्टर पढ़ रहे हैं, measures of dispersion. Central value से एवरेज में बाकी सारा वैल्यू कितना डिविएट करता है। सेंट्रल वैल्यू यहां पर कौन सा है, Q2। पूरा ये स्ट्रिंग में सेंट्रल वैल्यू क्या है, Q2। Q2 से Q1 और Q3 average में कितना डिविएट कर रहा है, Range निकाल के अगर उसका एवरेज निकाल दो तो आंसर मिल जाएगा। How much this is deviating, how much this is deviating, we found out by using Q3 minus Q1। Total जो डिस्टेंस है मिल गया, अगर उसको डिवाइडेड बाय 2 कर देंगे तो एवरेज डिस्टेंस मिल जाएगा जो हम लोग को निकालना था डिस्पर्शन में, डिविएशन। चलिए सर, तो QD is equal to Q3 minus Q1 divided by 2। In short अगर इसको बोला जाए तो IQR by 2। तो अगर आपको IQR दिया हुआ है डिवाइड कर देना 2 से, आ गया Quartile Deviation. सिंपल है, फॉर्मूला नोट कर लिए। अब सर उसके बाद आता है coefficient of quartile deviation. Range वाला सेम फॉर्मूला। Range में क्या था, L minus S divided by L plus S। Range का कोएफिशिएंट क्या था, L minus S divided by L plus S। यहां पर क्या आएगा, यहां पर आएगा sir coefficient of quartile deviation क्या आना चाहिए, Q3 minus Q1 divided by Q3 plus, note कर लो भाई, जस्ट अनदर मेजर find out a few other और चेक अदर फैक्ट्स और कुछ भी हो गया भाई, कोई दिक्कत? तीन फॉर्मूला एकदम जस्टिफाइड है। अब sir challenge is not doing this, challenge is again finding the Q3 and Q1, which takes us back to the quartile वाला chapter which we have already studied while we were studying mean median mode. तो मीडियन जब खत्म हो रहा था तो हम आप लोग को पढ़ाए थे क्वार्टाइल, थ्री एन बाई फोर कराए थे हम, रिवाइज करेंगे कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए ये कैलकुलेट करना बिल्कुल ईजी, अगर कोई आपको क्यू थ्री क्यू वन बोल दे हो गया, लेकिन क्यू थ्री क्यू वन निकालना सीखना पड़ेगा, वो हम लोग सीख चुके हैं, आप लोग को बस रिविजन चाहिए, रिवाइज करते हैं। अब इन तीनों को सर पढ़ने के लिए सिलेबस में सबसे पहला चीज आएगा Individual Series, यस, उसके बाद आएगा Discrete Series और उसके बाद आएगा Continuous Series। तो तीनों का केस में हम लोग को IQR, QD and COQD निकालना आना चाहिए। In all the three given cases we need to find out IQR, QD and COQD. अपना ये सिलेबस बोलता है, सही है, और यही तो मैक्सिमम है सर, यही तीन टाइप का तो डेटा ऑब्जर्वेशन अवेलेबल होता है। चलिए सर, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Individual Series। चलिए इंटर Quartile Range दे दिया, Quartile Deviation दे दिया, कोएफिशिएंट, फॉर्मूला डन, लिख लिया आप लोग। चलिए सर, अब Individual Series में how do we find out, how do we find out the quartile Q3 and Q1। तो ये आपको सीरीज प्रोवाइड किया हुआ है, सही है। पहले तो हम अपना एग्जाम्पल लेंगे एक बार और उससे ट्राई करेंगे हम लोग करने का, लेकिन आप लोग को याद होना चाहिए whenever we are studying quartiles, whenever we are studying quartiles, we solve it just like we used to solve median. तो आप लोगों को याद है कि नहीं पता नहीं, लेकिन पहले असेंडिंग ऑर्डर में हम लोग पूरा डेटा को अरेंज करते हैं, सही है। असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करने के बाद n प्लस वन बाय वो हम लोग का था मीडियन, यहां पर हम लोग क्वार्टाइल निकाल रहे हैं, तो फर्स्ट क्वार्टाइल होगा n plus one by, third quartile होगा three into n plus one by th item, फिर वो आइटम को पकड़ेंगे, फिर वो आइटम का वैल्यू को पकड़ेंगे, सही है। चलिए let's take up an example, let's take up an example. Let's say 1 2 3 4 5 6 7, ये आपको वैल्यूज मिल गया है। आपको इसमें बोल दिया है फाइंड, फाइंड क्या क्या था भाई, इंटर Quartile Range और क्या था, Quartile Deviation और Coefficient of Quartile Deviation। सोचो एग्जाम में बस ये सब लिख के दे देगा, जो आदमी पढ़ के नहीं गया बोल रहा है भाई क्या अल्फाबेट्स आया था एग्जाम में हमको नहीं पता, है कि नहीं, कोई बात नहीं। तो एक्स का वैल्यूज दे दिया है, अब स्टार्ट करना है। असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज है कि नहीं है, ऑलरेडी अरेंज किया हुआ है तो अरेंज करने का जरूरत नहीं है। हम लोग को क्या क्या चाहिए सर, Q3 चाहिए और Q1 चाहिए। Let's find it out, how to find out Q3, Q3 और Q1। Q3 का फॉर्मूला नोट करिए, Three into n plus one by four th item, n three into n plus one by four th item. और क्यू वन क्या होता है? क्यू वन होता है sir one into n plus one by four th item. तो वन इंटू कर रहे हैं मतलब कुछ भी इंटू नहीं करे तो भी चलेगा, इसीलिए हम लोग लिखते हैं n plus one by fourth item. और आप लोग को याद होगा मीडियन अगर हम लोग को निकालने बोलता है क्यू टू, क्यू टू का फॉर्मूला क्या होगा? हम ऐसे बस एक्स्ट्रा ज्ञान दे रहे हैं। क्यू टू का formula two into n plus one by four th item, तो टू कट जाता है, टू बन जाता है, तो n plus one by two कहां से आया? यहीं से आया। सेकंड क्वार्टाइल का मतलब ही होता है मीडियन। चलिए अब इसको हटाइए, अब कंटिन्यू करते हैं, let's continue. So Q three, N का वैल्यू कितना है? टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस कितना है? सेवन। इसका टोटल मत निकाल लेना, एन का मतलब है नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन, एन का मतलब ये नहीं कि एक्स का टोटल निकाल लिए, कोई सेंस नहीं बनेगा। तो total number of observations is seven. तो sir your answer will be three into seven plus one by four th item. कितना आ रहा है भाई बताओ कोई मेरे को? सिक्स्थ आइटम क्या बोल रहा है? एट बाई फोर, अच्छा सिक्स्थ आइटम ही तो आ रहा है, ये आ गया सिक्स्थ आइटम। अब आप पूरा लिस्ट में चेक करो सिक्स्थ आइटम कौन सा है? नंबर सिक्स, नंबर सिक्स ही तो सिक्स्थ आइटम है, तो सिक्स्थ आइटम का वैल्यू कितना है? सिक्स। अब क्यू वन में आ जाओ, क्यू वन में आ जाओ, क्यू वन में total number of observation is seven, तो वन इंटू है तो वन को गोल कर देते हैं, seven plus one by fourth item, क्या आएगा? सेकेंड आइटम, सेकेंड आइटम का मतलब टू, सेकेंड आइटम यहां पर है टू। तो अगर हम लोग को बोलेगा आई क्यू आर निकालना है, Q three minus Q one कितना आएगा? Six minus two equal to four. तो आई क्यू आर का आंसर इज रेडी। अब आप लोग मेरे को आंसर दे दो for Q D and C O Q D, जल्दी जल्दी। आई क्यू आर का आंसर हम दे दिए भाई, अब आप लोग को आंसर देना है for Q D and C O Q D. जल्दी करिए जल्दी करिए जल्दी करिए। क्यू डी क्या करना है? इसी को तो डिवाइडेड बाय टू करना है। करिए करिए करिए, टू आएगा आंसर, बताते हैं। हाँ, तो क्यू डी का आंसर कितना आ रहा है? Q D equal to I Q R by two is equal to four by two is equal to two. और सी ओ क्यू डी कितना आ रहा है? C O Q D is equal to Q three minus Q one divided by Q three plus Q one. Q three minus Q one four है और Q three plus Q one eight है, तो जीरो पॉइंट फाइव। ठीक है, फ्रैक्शन में नहीं डेसिमल में, लेकिन ठीक है ना, जीरो पॉइंट फाइव आ गया आंसर। इजी है भाई, बहुत टफ बनाते हैं, सही है। अच्छा एक काम करो, इससे पहले कि इसको टफ बनाए मेरे को ये वाला आंसर दो, मेरे को गारंटी वारंटी चाहिए कि आप लोगों को समझ में आ गया। Individual सीरीज ही है, जल्दी जल्दी बनाइए, स्पीड बढ़ाइए भाई।
सभी का आंसर आ गया। हाँ कोई बात नहीं, एग्जाम दे रहे भरी तक तो याद रखना था। आजकल यूट्यूब पे हम देखा है Maths का एक से एक टीचर लोग आ गया है, कुछ कुछ बहुत क्रेजी पढ़ाता है भाई Maths, मतलब इंटरेस्ट आ जाए Maths पढ़ने में। ऑल्दो अपना सब्जेक्ट नहीं था बट लगता है वैसा टीचर लोग अगर अपना स्कूल में होता तो कितना लोग Maths ले लेता, ये सोच के कि टीचर तो है अच्छा पढ़ाने के लिए, कितना लोग तो लेता ही नहीं है क्योंकि समझाएगा कौन। You know people don't take Maths because they won't find a tuition teacher good enough to teach them Maths. Tuition teacher नहीं मिल रहा बोल के Maths नहीं लेता। हो सकता है, डिपेंड करता है आदमी कितना लेजी है। हाँ, जो लोग बोलता है Maths टफ है, काइंड ऑफ लेजी है, दिमाग चलाने का मन नहीं। जैसे हम, मेरा स्टैट्स में दिमाग चलेगा, Maths में पता नहीं क्यों नहीं चलता है। असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना मत भूलिएगा। आंसर आया है भाई बड़ा सिंपल, क्यू वन आ गया 200 एंड क्यू टू आया है हम लोग का 250। तो हम लोग का inter quartile range is 50, Q D is 25 and our coefficient of Q D is 0.11। Easy है भाई, पकड़ लो पकड़ लो, घुस गई भाई क्लासरूम में। चलो ठीक है, अच्छा ये भी हो जाएगा अब आराम से। अभी डिस्कशन बंद करते हैं हम लोग। अब हम लोग चले जाते हैं Discrete Series में सर। चलिए आते हैं Discrete Series में। चलिए सर, Discrete Series में क्या करना है अपने लोग को? Discrete Series में Q3 और Q1 कैसे निकालते हैं सर? Discrete Series में भी सेम फंडा है, आप लोग को क्या करना है, यही करना है। लेकिन सर अब हम लोग को एक नया चीज का जरूरत है जिसको हम लोग बोलते हैं Cumulative Frequency. तो एक सैंपल हम लोग पहले सम बना लेते हैं और उसके बाद फिर कंटिन्यू करते हैं। चलिए सर, तो यहां पर एक Range लिख लेते हैं एक्स और एफ, 1 2 3 4 5 6 7, और फ्रीक्वेंसी बैठा लेते हैं सर, और फ्रीक्वेंसी बैठा लेते हैं हम लोग। फ्रीक्वेंसी क्या बैठाएं, चलिए 2 3 4 5 4 3 2, पता नहीं क्यों मजा आ गया। ठीक है सर, अब आपको क्या निकालना है, Q3 एंड Q1। अब हाउ टू फाइंड, चलिए देख लेते हैं Q3 और Q1। ये तितली ग्रीन स्क्रीन में तो आएगी, ठीक है, Q3 और Q1। अब देखिए आपको इन दोनों को मल्टीप्लाई नहीं करना है, डोंट डू एफ एक्स, आपको असेंडिंग सीरीज में अरेंज करना है, ऑलरेडी असेंडिंग सीरीज में है, एफ के हिसाब से असेंडिंग नहीं करना है, एक्स के हिसाब से। क्लियर हो गया, इतना तो सबको मालूम है। अब अब चलिए, अब सबसे पहले आपको निकालना पड़ेगा सर सी एफ। सी एफ का मतलब क्या, Cumulative Frequency. तो पहला क्या होगा, 2, उसके बाद 2 प्लस 3 कितना आ गया, 5, 5 प्लस 4, 9 प्लस 5, ऐसे करते करते आपको ऐड करना है, 18 प्लस 3, 21 प्लस 2, कंप्लीट।
क्या? हाँ प्लस कर रहे थे, और क्या कर रहे थे? तो बड़ा कैसे, प्लस ही किए होंगे। क्या हुआ भाई, क्या बात कर रहे हो? अरे यहाँ तितली बैठी है। You see this white dot, black dot, everybody, this is actually a तितली। <laughs> वो लोग को नहीं दिख रहा उतना क्लियर। अगर तितली ग्रीन होती तब तो मजा ही आ जाता। बोल रहे हैं लोग, बोल रहे नहीं है। कलरफुल तितली तो दिखती नहीं है वीडियो कॉल में। हाँ स्नैपचैट पे दिखेगी। चलो ठीक है, इतना तो कंप्लीट है। अब आपको क्या करना है सर, अब टोटल एन का वैल्यू निकालना है। एन कितना है? N is equal to 23। CF का जो लास्ट वैल्यू होता है ना सर, वही होता है एन का वैल्यू। एकदम सही। अब सर आगे क्या करना है, अब लिखिए सर, सबसे पहले हम लोग निकालते हैं Q three. Q three is equal to N plus one by पूरा चीज into three th item, correct, which is equal to three into N. यहां पर मतलब क्या हो गया, एन का मतलब हो गया टोटल फ्रीक्वेंसी। Individual series में फ्रीक्वेंसी होता ही नहीं था, तो एन का मतलब क्या था, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन। यहां पर एन का मतलब क्या है, टोटल फ्रीक्वेंसी। तो टोटल फ्रीक्वेंसी कितना है, 23, 23 प्लस वन बाई फोर एथ आइटम कितना आ रहा है सर, निकालिए, एटीन्थ आइटम, करेक्ट। अब एटीन, 18 आप सर एक्स में चेक नहीं करेंगे, आप बोलेंगे सर यहां तो सात ही आइटम है। हाँ, तो आप Cumulative Frequency में चेक करिए 18 किधर फिट हो रहा है, यहां पर तो एक नंबर ही मेरे को दिख रहा है 18, तो सर 18 तो यहां पर डायरेक्टली फिट हो रहा है। तो हम लोग का in relation to 18 which is the cumulative frequency, x का वैल्यू कितना है 5, तो Q3 becomes 5। The 18th item which relates to the cumulative frequency वो देखेंगे और उसका रिलेशन में x का वैल्यू देखेंगे हम लोग, वो आ गया 5। Q3 का वैल्यू आ गया भाई। अब Q1 का निकाल के दिखाओ भाई, जल्दी जल्दी। चलिए भाई स्टार्ट कर रहे हैं। तो अच्छा Q, अ, थ्री का, Q, Q1 का वैल्यू कितना आया, Q1 6 आएगा ना, सिक्स्थ आइटम। सिक्स्थ आइटम का मतलब हो गया it is falling under 9 वाला, and the answer will come to 3। तो 5 माइनस 3 आ गया 2, I Q R is equal to 2, Q D is equal to 1 and, uh, P O Q D is equal to two by eight, zero point two five. मस्त है, कोई दिक्कत? चलिए सर हेडिंग लिखिए Continuous Series, हेडिंग लिखिए Continuous Series।
Continuous series basically आप लोग देखोगे ना तो आप लोग का रिवीजन हो रहा है क्यू थ्री वाला कंसेप्ट। अगर नया कंसेप्ट का आज बात करेंगे तो कुछ खास नहीं हुआ है, बट ठीक है। चलिए सर अब हम लोग स्टार्ट करते हैं Continuous Series. Continuous Series में भी एक एग्जांपल लेते हैं and then we will get back to it. Formula मैंने आप लोग को याद दिलाना है, सही है। तो Continuous Series में सर एक एग्जांपल लेते हैं, इधर क्लास और इधर लेते हैं हम लोग फ्रीक्वेंसी। मजेदार चीज, मिड वैल्यू का कोई रोल नहीं है। 0 टू 10, 10 टू 20, 20 टू 30, 30 टू 40, 40 टू 50, बस यहीं पे हम लोग सम खत्म कर देते हैं। फ्रीक्वेंसी 2 3 4 2 कर लो, 3 2 3 4 3 2 कंप्लीट। सीएफ निकालना पड़ेगा, ऑलरेडी असेंडिंग सीरीज में है। हम लोग को क्या करना है सर, यहां पर निकालना है I Q R, Q D and C O Q D, तीनों चीज हम लोग निकालने का ट्राई करते हैं। एक काम करो, Range भी निकाल लेते हैं और Coefficient of Range भी निकाल लेते हैं। ये सारा का सारा चीज हम लोग यहाँ पर फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। All the things will do. CF कितना आ रहा है, 2, उसके बाद 5 9 12 14, टोटल आ गया सर हम लोग का n is equal to 14। अब सर हम लोग को सबसे पहले क्या निकालना है, Q3। तो Q3 कैसे निकालते हैं, पहले तो 3 into n by two plus one नहीं लगाएंगे, प्लस वन नहीं लगाएंगे। N by two एथ आइटम क्या आ रहा है भाई, n कितना है 14, तो 14 बाई टू एथ आइटम, ट्वेंटी वन आइटम या ट्वेंटी वन क्लास बोलना चाहिए यहां पर, तो 21 किधर जा रहा है, ये क्या हुआ, कुछ गड़बड़ हुआ क्या, something is wrong, something is very very wrong. ये भाई ये क्या हुआ, कुछ गड़बड़ हुआ है अपने से, कोई स्टेप मिस। सेवन इंटू थ्री, भाई ये क्या हुआ, ट्वेंटी वन आइटम आ गया, ट्वेंटी वन आइटम तो सीएफ में एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा है। Are we missing a step? यार चेंज सम क्या चेंज करे भाई, आना तो चाहिए आंसर। ओ सॉरी, बाय फोर होगा। ओ माय गॉड भाई गलत फॉर्मूला लग गया, बाय फोर होगा ये। वही तो बोले वैल्यू क्रॉस कैसे कर रहा है। ठीक है, कितना आ रहा है, seven by two, seven two three twenty one, ten point five आ रहा है ना, तो ये आ रहा है sir ten point five एथ आइटम। देखा हम भी बह गए, एन बाई टू का चक्कर में हम भी बह गए, एन बाई फोर है, पूरा एकदम फॉर्म आ गया मीडियन वाला, गलत। ठीक है, एन बाई फोर करना है, हाँ क्वार्टाइल पढ़ रहे हैं, चलो याद रहेगा। तो ten point five एथ आइटम, टेन पॉइंट फाइव एथ आइटम 12 में फिट हो रहा है, तो क्यू थ्री का क्लास मिल गया हम लोग को, thirty two forty, thirty two forty. और सर क्यू वन का भी क्लास निकाल लीजिए, क्यू वन का आ रहा है एन बाई फोर्थ आइटम, तो this is coming to fourteen by fourth, कितना आ रहा है थ्री पॉइंट समथिंग है आइटम आना चाहिए, फिर भी निकाल लो एग्जैक्ट वैल्यू कितना आ रहा है। Three point three point five item, three point five item किधर फिट होगा? फाइव में, तो ten to ten is to twenty. हाँ क्वार्टाइल, हाँ सर क्वार्टाइल ही तो निकाल। प्लस वन नहीं होता है, जब Continuous Series होता है तो एन प्लस वन नहीं करते, सिर्फ Individual और Discrete में प्लस वन करते हैं। हो गया कंप्लीट। अब, अब हम लोग को चाहिए क्यू थ्री का एग्जैक्ट वैल्यू, तो क्यू थ्री का एग्जैक्ट वैल्यू कैसे निकलेगा सर, याद है? नहीं। इज इक्वल टू, ये Continuous Series का फॉर्मूला है, L one plus three N by four minus F by minus C F by F into I, ये है आपका फॉर्मूला, नोट कर लो भाई। चलिए सर स्टार्ट करें क्यू थ्री। अब सुनिए सुनिए, क्यू थ्री से स्टार्ट करते हैं। तो क्यू थ्री में हम लोग को क्या बोला है, एल वन, एल वन मतलब लोअर लिमिट, लोअर लिमिट कितना दिख रहा है यहाँ, थर्टी। चलिए सर तो बैठाइए थर्टी, थर्टी प्लस अब थ्री इंटू एन कितना, एन टोटल फ्रीक्वेंसी कितना आया था हम लोग का, टोटल फ्रीक्वेंसी आया था फोर्टीन, तो fourteen by four minus C F cumulative frequency of the pre median और प्री क्वार्टाइल, इसका Cumulative Frequency कितना है ट्वेल्व, इसके ठीक पहले वाले का नाइन, यहां से माइनस करेंगे आप नाइन बाय इसका अपना फ्रीक्वेंसी कितना है थ्री, इसका अपना फ्रीक्वेंसी है थ्री, यहां पे करेंगे थ्री इंटू क्लास इंटरवल कितना है टेन, थर्टी टू फोर्टी है ना, फोर्टी माइनस थर्टी हो गया टेन। बताइए भाई आंसर कितना आ रहा है, थर्टी फाइव, आई एम गेसिंग। बताओ भाई हम ठीक लिखे हैं क्या? फोर्टीन बाई फोर आ रहा है तो सेवन बाई टू हो गया, seven by two into three हो गया one point five, ten point five, ten point five minus nine हो गया one point five, one point five into ten fifteen, fifteen by three five, thirty five. सही है, यही सब छोटा मोटा कैलकुलेशन ही होता है हमसे जल्दी। यही कुछ और डाल दो, एक अल्फा बीटा गामा डाल दो भाई, हम चले घर। चलिए भाई आ गया थर्टी फाइव। क्यू वन का वैल्यू कोई बता दो हमको, सेम फॉर्मूला लेकिन थोड़ा डिफरेंट, थ्री से बस मल्टीप्लाई मत करना, बाकी क्यू वन का आंसर दीजिए, L one plus N by four minus C F by F into I.
Q1 कितना आया है? Q1 आया ten is ten, ten to twenty, ten to twenty, तो टेन हो गया एल वन। सर यहाँ पर बैठा दीजिए ten plus N by four, N का वैल्यू कितना था total? Fourteen, fourteen by four minus C F, cumulative frequency of the pre quartile class, two आ रहा है, इसके ऊपर वाले का टू आ रहा है, और फ्रीक्वेंसी कितना है इसका? फ्रीक्वेंसी है सर इसका अपना थ्री, तो डिवाइडेड बाय थ्री कर दिए सर, इंटू आई का value ten, class interval, I is class interval, total कितना आ रहा है? फोर्टीन। कॉन्फिडेंस से बोले थर्टी फाइव बाई थ्री कितना होगा? टेबल ही भी नहीं है, रेकरिंग आना चाहिए, देख लो। थ्री पॉइंट फाइव माइनस टू आ रहा है ना, फिफ्टीन आ रहा है, फिफ्टीन आ रहा है, फोर्टीन बाई फोर हो गया three point five, three point five minus two हो गया वन पॉइंट फाइव, फिफ्टीन मल्टीप्लाई करोगे टेन से तो फिफ्टीन बाई थ्री इज फाइव, तो टेन प्लस फाइव फिफ्टीन आ गया भाई। तो क्यू वन का भी वैल्यू है, क्यू थ्री का भी वैल्यू आ गया। अब तो आराम से हम लोग निकाल सकते हैं, Q three minus Q one कर लो भाई, कितना आ रहा है? Q three minus Q one, I Q R आ गया विच इज ट्वेंटी, तो हम लोग के पास क्यू डी कितना आएगा? टेन डिवाइडेड बाई टू, एंड हम लोग के पास फाइनली सी ओ क्यू डी है, सी ओ क्यू डी कितना आएगा? Thirty five minus fifteen by thirty five plus fifteen which is equal to twenty by fifty, two by five कितना आ रहा है? जीरो पॉइंट फोर। समझ में आया क्या करना है? क्या बात है।